नमस्कार दोस्तों, Career with Ashutosh channel में आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों UPPCS 2024 के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है। जी हाँ, आप सबको बताया कि UPPCS 2024 की exam date 17 मार्च संभावित लग रही है कि 17 मार्च को परीक्षा हो सकती है। पहले 24 मार्च का दोस्तों एक notification आपका चल रहा था, लेकिन अब ये माना जा रहा है कि होलिका दहन होने के कारण ये परीक्षा आपकी 17 मार्च को ही होगी। और बहुत ज्यादा दिन की बात नहीं है, आयोग द्वारा कैलेंडर भी जारी कर दिया जाएगा जिसमें exam date आपकी कंफर्म हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो आर ओ आर ओ की 11 फरवरी और UPPCS की 17 मार्च ये मान के चलिए कि यही आपकी exam date बन रही है। ठीक है, अब 17 मार्च अगर डेट है तो कितने दिन आपके पास हैं UPPCS 2024 के लिए? तो सबसे पहले अगर देखा जाए तो नवंबर माह में आज 22 तारीख है, तो 7 दिन आप नवंबर में मान लीजिए। ठीक है, इसके बाद दोस्तों दिसंबर की बात करें तो दिसंबर आपका 31 का है, तो 31 दिन दिसंबर में। जनवरी की बात करें तो जनवरी में भी आपके पास 31 दिन हैं। और फरवरी की अगर बात करें दोस्तों तो फरवरी आपका लीप ईयर है और लीप ईयर 29 का होता है, आप सबको पता है। और इसके बाद मार्च की अगर बात करें दोस्तों तो मार्च का दोस्तों 17 मार्च अगर डेट है तो 15 दिन मार्च मान लीजिए टोटल आपके पास मार्च में बन रहे हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। क्लियर है, जो आपको पता होना चाहिए। तो टोटल अगर बात करें तो कितने दिन होते हैं दोस्तों, तो अगर आप जोड़ेंगे मोटा मोटा आप जोड़ेंगे तो 90 दिन तो सीधे सीधे यही हो गए। ठीक है, 90 दिन हो गए, एक इधर जोड़ जोड़ लीजिए 50 23, कितने दिन हो गए दोस्तों, तीन महीना सीधे सीधे है ना, तीन तीन छह तीन नौ, तो 90 डेज तो लगभग इधर ही हो गए, इक्यानवे दिन। इसके बाद दोस्तों आप 15 दिन जोड़ लीजिए, 105 और 7, 112 दिन दोस्तों आपका ये मान के चलिए टोटल आपके पास 110 से लेकर 112 दिन आपके पास हो रहे हैं। मोटा मोटा बात कर रहा हूँ, एग्जैक्ट मैथ्स देखिए आप लोग लगा सकते हैं, कैलकुलेटर से जोड़ सकते हैं। तो 110 से 112 दिन आपके पास बच रहे हैं, या 115 दिन मान लीजिए मोटा मोटा, तो इससे ज्यादा लेकिन दिन है नहीं दोस्तों, ये एकदम क्लियर बात है। अब 110 दिन में क्या UPPCS 2024 की तैयारी की जा सकती है और क्या अप्रोच हमारा होना चाहिए, इस संबंध में ही दोस्तों ये वीडियो है। ठीक है, तो इसके लिए देखिए दो चीजें आपको पता होनी चाहिए। पहली चीज तो आपको पता होनी चाहिए कि एग्जाम पैटर्न क्या है, ठीक है, और दूसरी चीज क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस क्या कह रहा है दोस्तों। ठीक, तो चलिए इसके संबंध में बात कर लेते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले देखिए, आपको मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया क्यों, क्योंकि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो UPPCS 2024 को टारगेट कर रहे हैं और अगर वो जीरो से तैयारी करना चाहें तो क्या तैयारी अभी संभव है? तो बिल्कुल संभव है।
आप ज़ीरो से तैयारी कर सकते हैं, या जो स्टूडेंट तैयारी कर चुके हैं कुछ नंबर से जिनका सिलेक्शन रुका है, वो लोग भी क्या कर सकते हैं, इस प्लान को फॉलो करके अपना तैयारी को और सुदृढ़ बना सकते हैं। ठीक है, चलिए तो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ सबसे पहले एग्जाम पैटर्न। तो एग्जाम पैटर्न आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले देखिए दो पेपर होते हैं। पेपर वन आपका होता है जनरल स्टडीज वन का, इसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं, कितने नंबर के, तो 200 मार्क्स के होते हैं। ठीक है, और पेपर टू आपका सी सेट है। इसके बाद इसमें दोस्तों 100 क्वेश्चन होते हैं, कितने नंबर के, तो 200 मार्क्स के होते हैं। ठीक है, और टोटल टाइम जो है दो घंटे होता है दोनों पेपर के लिए। ठीक है, इसमें एक बड़ी बात है दोस्तों कि सी सेट का पेपर जो है वो क्या है, क्वालिफाइंग है। इसमें मतलब केवल पासिंग मार्क्स 33% आपको ले आना होता है। बाकी मेन जो मेरिट बनती है प्रीलिम्स की, कट ऑफ जो डिसाइड होता है वो जी एस वन के आधार पर होता है, अर्थात डेढ़ सौ क्वेश्चन का ही खेला है दोस्तों। तो डेढ़ सौ क्वेश्चन का खेला है और डेढ़ सौ क्वेश्चन में कितना आपका सिलेक्शन होना चाहिए। देखिए पिछली बार आप लिखें देखेंगे तो कट ऑफ जो है बड़ी अनसर्टेन सामने आई, काफी ज्यादा आ गई। पहले इस पिछले के कुछ वर्षों में आपकी पचासी से सत्तासी क्वेश्चन के आसपास कट ऑफ रही, लेकिन पिछले बार ये मान के चलिए 90 क्वेश्चन प्लस कट ऑफ आपकी चली गई। ठीक है, तो ये मान के चलिए अगर कट ऑफ की मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, तो आप कट ऑफ के झमेले में पड़ना ही क्यों है दोस्तों। आप टारगेट क्या करना चाहिए, आपका टारगेट क्या होना चाहिए दोस्तों, एकदम क्लियर होना चाहिए टारगेट कि 100 प्लस क्वेश्चन आपको क्या करना है दोस्तों, आपको करना है। सही, ये टारगेट लेकर चलिए तो कभी भी आप कट ऑफ की विशियस साइकिल में फंसीएगा ही नहीं, दुष्चक्र में फंसीएगा नहीं। ठीक है, और बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो हर वर्ष जो है पचासी से नब्बे या अस्सी से नब्बे वाले जोन में रहते हैं और पूछते हैं सर मेंस की तैयारी करें कि ना करें, मेंस की तैयारी करें कि ना करें। तो मेंस की तैयारी करें कि ना करें, ये नौबत ही क्यों आए, क्यों? क्योंकि जब तक रिजल्ट आपका प्री का नहीं आएगा तब तक आप मेंस की तैयारी कर ही नहीं पाइएगा शांत दिमाग से। और जब शांत दिमाग से तैयारी नहीं कर पाइएगा तो आपका जो है मेंस का जो आधा समय है लगभग वो तो निकल जाएगा ना प्री और मेंस के बीच का जो समय है। ठीक है, तो 100 प्लस क्वेश्चन का टारगेट करके आप सभी लोग चलिए। और आप सभी दोस्तों के लिए देखिए जीएस का एक सेशन मैं रात में यूट्यूब पे लेता हूँ, रात में 9 बजे। आप सभी लोग उस लाइव सेशन में जुड़िए जिसमें हम लोग क्या करते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं आरओ प्लस पीसीएस के सभी क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे हैं घटना चक्र पूर्वावलोकन के। ये सेशन आपको जो है जीएस में 100 प्लस क्वेश्चन दिलाएगा दोस्तों, ये मैं आपको यकीन दिलाता हूँ। ठीक है, और ये 30 अक्टूबर से चल रहा है, ठीक है, लगातार चल रहा है दोस्तों, और उससे पहले से भी कह लीजिए। ठीक, चलिए तो ये सेशन आप सब लोग फॉलो कर लीजिए आंख बंद करके। ठीक, इसके अलावा दोस्तों केवल क्वेश्चन प्रैक्टिस से क्या सिलेक्शन हो जाएगा, क्या केवल घटना चक्र पढ़ने से सिलेक्शन हो जाएगा, क्या घटना चक्र पढ़ना पर्याप्त होगा? तो ये सारे क्वेश्चन का जवाब दोस्तों मैं आपसे बोलूँगा कि इस पर आपको आश्रित नहीं रहना है दोस्तों। घटना चक्र पे केवल आपको आश्रित नहीं रहना है, आपको क्या करना है, स्टैंडर्ड बुक्स भी पढ़नी है, एनसीईआरटीज भी पढ़नी है, क्योंकि पीसीएस का पेपर है दोस्तों। और देखिए इसलिए भी पढ़नी है क्यों, क्योंकि मेंस में आपको क्या करना है, उनकी सहायता मिल लगेगी, उनकी हेल्प लगेगी, बिना उसके आप मेंस लिख नहीं पाएँगे, आपकी कलम नहीं चल पाएगी, निबंध नहीं लिख पाएँगे आप, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से आपको ये डेढ़ सौ क्वेश्चन में हम लोग हंड्रेड प्लस क्वेश्चन सही कर सकते हैं, ठीक, हम कैसे सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने क्या किया है, 2023 का एग्जाम पैटर्न आपके सामने, पेपर का एनालिसिस आपके सामने शो किया है। डेढ़ सौ क्वेश्चन जो जीएस के थे उसमें डिस्ट्रीब्यूशन क्या रहा दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों देखा जाए तो हिस्ट्री के लगभग 25 क्वेश्चन, और इसमें दोस्तों आपके मॉडर्न, मेडिवल और एंशिएंट, मतलब आधुनिक, मध्यकालीन और प्राचीन भारत, ये आपके टोटल आपके कितने क्वेश्चन आते हैं, तो 25 क्वेश्चन दोस्तों लगभग आए, और लगभग प्रतिवर्ष इतने ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें से मॉडर्न के लगभग मान के चलिए सबसे ज्यादा क्वेश्चन 15 क्वेश्चन के आसपास, ठीक है, और बाकी आपके एंशिएंट और मेडिवल के। इसके बाद दोस्तों इंडियन पॉलिटी के लगभग 24 क्वेश्चन देखने को मिले, ज्योग्राफी के आपके लगभग 23 question India and world geography मिला के, और इन्वायरमेंट के लगभग आपके 15 से 17 क्वेश्चन, साइंस के लगभग 12 क्वेश्चन, यूपी स्पेशल के 6 से 8 क्वेश्चन, इकोनॉमी के 12 क्वेश्चन और करंट अफेयर के सबसे अधिक 30 क्वेश्चन, 31 क्वेश्चन देखने को मिले दोस्तों, ठीक है। तो अब ये आप सबको ध्यान रखना है दोस्तों, ये कैसे ध्यान रखना है, ये अगर नहीं आपको पता है तो आप ये नहीं टारगेट कर पाइएगा, चूज नहीं कर पाइएगा कि हमें कौन सा सेक्शन पढ़ना चाहिए और कौन सा हमें ज्यादा इंपॉर्टेंटली पढ़ना चाहिए और कौन सा हमें थोड़ा सा कम भी हम पढ़ेंगे तो काम हमारा चल जाएगा। तो ये टाइम मैनेजमेंट ही आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और किस मिनिमम इनपुट में मैक्सिमम आउटपुट आपको कैसे मिलेगा, ये आपके लिए क्या होता है दोस्तों, सिलेक्शन कराने वाला अप्रोच होता है। तो मैं आपसे बोलूँगा दोस्तों कि सबसे पहले आपको क्या करना है, इन्हीं चार सब्जेक्ट्स को टारगेट करना है, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट। और करंट अफेयर डेली आप पढ़ते रहिए न्यूज़पेपर, आप सभी लोग दैनिक जागरण या जनसत्ता हिंदी माध्यम वाले और हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस इंडियन आपके कौन पढ़ेंगे दोस्तों, इंग्लिश मीडियम वाले। तो सबसे पहले दोस्तों देखिए न्यूज़पेपर एक रीडिंग करना शुरू कर दीजिए। क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग आपको बताएँगे कि घटना चक्र या घटना सार से हो जाएगा, लेकिन मेंस नहीं हो पाएगा बेटा फिर, क्योंकि न्यूज़पेपर अगर एडिटोरियल नहीं पढ़ा या आपने योजना अगर नहीं पढ़ा है दोस्तों तो आपके लिए मेंस निकालना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है, और निबंध में, में नंबर पाना मुश्किल हो जाएगा, ठीक। तो ये ध्यान रखिए। तो ये जरूर एक घंटा दिन में आप क्या करिए, न्यूज करंट अफेयर को देते रहिए। और बाकी एग्जाम से पहले दोस्तों जो आपकी घटना चक्र की आई दृष्टि आती है दोस्तों, आई दृष्टि आंख वाली पुस्तक आती है, उसको हम लोग कर लेंगे कंप्लीट, और इससे हमारा क्या हो जाएगा, लगभग 30 में से हम 25 से 28 क्वेश्चन सही कर लेंगे दोस्तों। अगर आपने न्यूज़पेपर लगातार पढ़ा है या कोई मंथली मैगजीन आप पढ़ते आ रहे हैं तो आपका इतना काम हो जाएगा करंट अफेयर का। ये तो डे टू डे चलाना है, इसमें कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसके बाद दोस्तों हिस्ट्री के लगभग 25 क्वेश्चन है। तो सबसे पहले मैं आपसे ये बोलूँगा कि आपको क्या टारगेट करना चाहिए हिस्ट्री को, और एक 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 करके चारों सब्जेक्ट पे बात कर लेते हैं कि कैसे कौन सा सब्जेक्ट हम तैयार कर सकते हैं। ठीक है तो सबसे पहले दोस्तों मैंने यहाँ पे ज्योग्राफी शो किया है। तो ज्योग्राफी के लिए दोस्तों देखिए, महेश बरनवाल की पुस्तक आती है, वो आप देख सकते हैं। या तो भूगोल की एनसीईआरटी मैं तो आपसे बोलूँगा छह से लेके क्लास इलेवन तक की न्यू एनसीईआरटी आप लोग पढ़ लीजिए एक बार। अभी समय है दोस्तों पर्याप्त, अभी पर्याप्त समय है, इसको आप पढ़ लीजिए। घटना चक्र पूर्वावलोकन लगाते रहिए जब साथ में आप एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं तो, और या महेश बरनवाल पढ़ रहे हैं तो, और, और जो लाइव क्लास में नौ बजे रात में चलाता हूँ दोस्तों उसको अटेंड कर लीजिए। पीसीएस आरओ दोनों ही परीक्षाओं के लिए सर्वोपयोगी है दोस्तों, और इसकी पूरी प्लेलिस्ट मैंने बना दी है और आप सभी लोग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वो देख सकते हैं। और भूगोल आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अभी इंडियन ज्योग्राफी चल रहा है, इसके बाद वर्ल्ड चलेगा। ज्योग्राफी एक भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं दोस्तों इससे। तो ये ज्योग्राफी का तेईस चौबीस क्वेश्चन जो आता है ये आप आराम से कर पाएँगे दोस्तों, ठीक है। और इसमें ज्योग्राफी में इंडियन ज्योग्राफी भी है दोस्तों और वर्ल्ड ज्योग्राफी भी है। क्लियर? चलिए, तो ये रहा आपका भूगोल का बुक लिस्ट और आपका प्रैक्टिस सेशन। इसके बाद दोस्तों हिस्ट्री की बात कर लेते हैं। तो हिस्ट्री के लगभग 25 क्वेश्चन देखने को मिले, जिससे मॉडर्न हिस्ट्री के दोस्तों लगभग 15 क्वेश्चन और ancient history and medieval history के लगभग 10 क्वेश्चन के आसपास प्रतिवर्ष आपके ऐसे ही देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो मॉडर्न हिस्ट्री के लिए मैं तो आपको रेकमेंड करूँगा दोस्तों कि स्पेक्ट्रम ही आपको करनी है, कोई कुछ भी कहे स्पेक्ट्रम पढ़ लीजिए दोस्तों। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ दोस्तों कि आप स्पेक्ट्रम सात से दस दिन के अंदर कंप्लीट कर सकते हैं। इसके लिए मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स स्पेक्ट्रम के दे दिए हैं, इसके लिए एक वीडियो बनाया है, आपको चैनल पर वो वीडियो मिल जाएगा, उसको आप लोग देख लीजिए और स्पेक्ट्रम पढ़ लीजिए। क्यों? क्योंकि स्पेक्ट्रम के कुछ ऐसे क्वेश्चंस तीन चार आ जाते हैं दोस्तों पंद्रह में से, जो स्पेक्ट्रम पढ़ने वाला स्टूडेंट कर लेता है और बाकी नहीं कर पाते, और यही डिफरेंस हो जाता है दो तीन चार क्वेश्चन से प्री निकल जाता है उनका और कुछ का नहीं निकल पाता। तो जरूर पढ़ लीजिए, मैं यही कहूंगा। इसके बाद एंशिएंट और मेडिवल हिस्ट्री के लिए आप चाहें तो अभी पढ़ें या तो बाद में भी कर सकते हैं, स्टार्टिंग में ना पढ़ें, बाद में समय बचे तो पढ़ें, लेकिन एंशिएंट हिस्ट्री जरूर कर लीजिए। क्यों? क्योंकि इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके, जैसे आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, वैदिक काल, मौर्य काल, गुप्त काल, हर्षवर्धन, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको करने चाहिए, ठीक है। मेडिवल में दिल्ली सल्तनत और मुगल वंश, ये इंपॉर्टेंट है। इसके लिए तो बेस्ट सोर्स मैं आपसे बोलूंगा, एक बार आप सभी लोग क्या करिए, इलेवेंथ क्लास की पुरानी एनसीईआरटी जो है इसको पढ़ लीजिए, इससे आपका एक बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और आपको घटना चक्र पूर्वावलोकन लगानी ही है हिस्ट्री की, और वही दोस्तों रात में नौ बजे जो एमसीक्यू की हमारी क्लास चल रही है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, वो दोस्तों आप लोग अटेंड करेंगे तो आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तैयार होता रहेगा, ठीक। चलिए, इसके बाद पॉलिटी की बात करें तो पॉलिटी के लिए दोस्तों M Laxmikanth is the best book, जितनी भी किताबें अभी तक दोस्तों पब्लिश हुई हैं, अभी तक की फ़िलहाल की बेस्ट बुक ये है। और इसके दोस्तों सत्तर चैप्टर नहीं पढ़ने हैं, आपको ओनली तीस से पैंतीस चैप्टर्स पढ़ने हैं और वो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के लिए मैंने क्या किया है, वीडियो बनाया है, चैनल पर अवेलेबल है, उसको देख लीजिए और इतने ही चैप्टर्स पढ़ लीजिए। जैसे आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर्स क्या, मौलिक अधिकार हो गया, निदेशक सिद्धांत हो गया, मौलिक कर्तव्य हो गया, राष्ट्रपति हो गया, संसद हो गया, न्यायपालिका हो गया, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, इसके बाद पंचायत, नगर पालिका, संवैधानिक, गैर संवैधानिक संस्थाएँ, ठीक है। उसके बाद आपका आपातकालीन प्रावधान, संविधान संशोधन, केंद्र राज्य संबंध, ठीक है, ये सभी क्या है जैसे इंपॉर्टेंट चैप्टर थे, इतने चैप्टर्स आपको कर लेने हैं और आपका काम इससे हो जाएगा। लेकिन ये बुक आप लोग पढ़ लीजिए एक बार, ठीक है। और ये भी आपका, आप सात से दस दिन में इतने इंपॉर्टेंट चैप्टर्स जो हैं एक टारगेटेड वे में करेंगे ना दोस्तों, तो निश्चित रूप से आप दस दिन में ये किताब एक बार पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर UPSC का स्टूडेंट कर सकता है तो UPPCS वाला भी तो कर सकता है ना, क्योंकि UPPCS तो UPSC को ही फॉलो करता है, ठीक है। घटना चक्र पूर्वावलोकन के लिए आप इंडियन पॉलिटी की ले सकते हैं और लाइव क्लास आप सभी लोग नौ बजे की फॉलो करेंगे तो इससे काम हो जाएगा। क्लियर। इसके बाद एनवायरनमेंट के लिए दोस्तों बेस्ट बुक है और सबसे सत्रह क्वेश्चन दोस्तों लगभग आए थे, तो आप ये मान के चलिए कि आपको ये सबसे कम एफर्ट में सबसे ज्यादा क्वेश्चन देने वाला सेक्शन है, ठीक है। तो परीक्षा वाणी की एक बुक आती है, उससे आप कंप्लीट कर सकते हैं। और या तो इंग्लिश माध्यम वाले जो हैं, इंग्लिश मीडियम वाले जो हैं, वो शंकर आईएएस की एक बुक आती है, ठीक है, वो आप पढ़ लीजिए, इससे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। ये इंग्लिश माध्यम वालों के लिए, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए और ये हिंदी मीडियम वालों के लिए। क्लियर है? तो इतना हो जाएगा। और आपको क्या करना है, लाइव क्लास नौ बजे वाली फॉलो करते रहना है और घटना चक्र पूर्वावलोकन लगानी है दोस्तों। क्यों? क्योंकि घटना चक्र पूर्वावलोकन क्या करती है दोस्तों, आपको कॉन्फिडेंस देती है कि आपको क्या एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक। और रात में नौ बजे वाला सेशन अगर अटेंड कर रहे हैं तो आपको दोनों ही सेशन क्या है, आपकी पूरी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करा देंगे। इसके बाद इकोनॉमी की बात करें दोस्तों, तो इकोनॉमी में ज्यादा आपको डीप में देखिए स्टैटिक पोर्शन में नहीं जाना है, बजट कर लेना है दोस्तों, इकोनॉमिक सर्वे कर लेंगे और गवर्नमेंट स्कीम कर लेंगे दोस्तों, तो आपका ये काम हो जाएगा। और जो आपकी लाइव क्लास है नौ बजे वाली, इतना कर लेंगे दोस्तों, तो इससे इकोनॉमी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं वहां पर कंप्लीट करा दूंगा और इससे दोस्तों लगभग दस से बारह क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, ठीक। जनरल साइंस की बात करें तो बारह क्वेश्चन आए थे, तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, लूसेंट जी के खरीद लीजिए, आप सबके पास होगी, उससे साइंस वाला पोर्शन कर लीजिए दोस्तों, बहुत अच्छा दिया है, बहुत कम समय में आप साइंस को कंप्लीट कर लेंगे। घटना चक्र पूर्वावलोकन लगानी है, उसका सीक्वेंस क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले दोस्तों बायोलॉजी लगाइए, फिर दोस्तों आप लोग को फिजिक्स लगाना चाहिए और फिर आपको केमिस्ट्री लगाना चाहिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स दोस्तों उन्हीं से बार बार क्वेश्चन आते हैं, आप लोग उसे कर सकते हैं। लाइव क्लास दोस्तों रात में नौ बजे चल रही है, उसको जरूर अटेंड करिए और वो दोस्तों लाइव क्लास और ये घटना चक्र पूर्वावलोकन मिला के आपकी पूरी प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी।
चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो पसंद आ रहा है तो। ठीक है, यूपी स्पेशल के लिए दोस्तों परीक्षा वाणी की पतली वाली बेस्ट बुक है, उसको ले लीजिए और एक बार पूरी रीडिंग कर लीजिए। ठीक, इसके बाद लाइव क्लास जो आपकी नौ बजे चल रही है, ये आपके लिए क्या करेगी, ये आपके लिए पर्याप्त गाइडेंस प्रोवाइड कर देगी, पर्याप्त नॉलेज आपको दे देगी। ठीक है, इतना बस आपको ध्यान रखना है। और परीक्षा वाणी में सारे क्वेश्चंस भी दिए हैं प्रीवियस ईयर के, तो उसके लिए परेशान नहीं होना है। उसके लिए देखिए कुछ वीडियोस मैंने पाँच छह वीडियोस बना दी हैं, बाकी वीडियोस भी मैं सात आठ बची हैं वो बना दूँगा, तो यूपी स्पेशल पूरा कंप्लीट हो जाएगा। आप चैनल पर अवेलेबल है, उससे देख सकते हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद करंट अफेयर, सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन, सबसे महत्वपूर्ण सेक्शन, सबसे ज्यादा क्वेश्चन आने वाले इसी सेक्शन से आते हैं। तो घटना चक्र की एक बुक आती है आई दृष्टि, एग्जाम से पहले इसको आप लोग देख लेंगे, एग्जाम से पहले कंप्लीट कर लेंगे, या तो घटना सार, दो में से कोई एक बुक आप देख सकते हैं। और दोस्तों ये पूरी बुक मैं कराऊँगा आपके जो लाइव क्लास वाला टाइम है, इस टाइम में मैं पूरी बुक आपकी कंप्लीट कराऊँगा, और या तो एक अलग टाइम ले लूँगा, लेकिन ये एक बुक मैं पूरी कंप्लीट कराऊँगा ताकि आपके 25 से 28 क्वेश्चन दोस्तों आराम से आप लोग सही कर पाए। ठीक है, तो ये आपकी बुक लिस्ट होनी चाहिए और कैसे आपको प्रैक्टिस करनी है, तो इंटीग्रेटेड अप्रोच के साथ आपको चलना है। तो सबसे पहले कौन सा सब्जेक्ट पढ़ें और क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, तो ये भी दोस्तों मैंने आपके सामने यहाँ पर प्रदर्शित करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले देखिए क्वेश्चन वाइज इंपॉर्टेंस वाइज चलते हैं। तो सबसे पहले हिस्ट्री, पॉलिटिक्स, देखिए करंट अफेयर तो आपको डे टू डे पढ़ना है, डेली पढ़ना है दोस्तों। ठीक है, डेली आपको एक से दो घंटा पढ़ना है, न्यूज़पेपर पढ़िए और एक मंथली मैगजीन जो आप लोग फॉलो करते हैं, नहीं करते हैं तो करने लगिए, स्टार्ट कर दीजिए। ठीक है, क्योंकि मेंस तो देना है ना, ऐसे देना है, आंसर राइटिंग करनी है। ठीक है, तो योजना, न्यूज़पेपर और एक मंथली मैगजीन कोई आप कर सकते हैं, या तो क्रॉनिकल कर लीजिए, ठीक है, और या तो जो भी मैगजीन आपको पसंद हो दृष्टि आई की आप कर सकते हैं फॉलो। ठीक है, हिस्ट्री दोस्तों, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और इकोनॉमी, ये चार हमारे क्या है दोस्तों, चार फोर पिलर्स हैं दोस्तों यूपीपीसीएस के। ठीक है, ध्यान रखिएगा, क्लियर है। तो आपके टोटल क्वेश्चन कितने आते हैं, दस, चार, चौदह, पांच, उन्नीस, ठीक है, और दो, दो, चार, दो, छह, एक, सात, ठीक है, और आठ। तो लगभग दोस्तों आप ये मान के चलिए कि सत्तासी क्वेश्चन दोस्तों आपके इससे सत्तासी से नब्बे क्वेश्चन केवल आपके इन्हीं चार सेक्शन से मिल रहे हैं। ठीक, तो सबसे पहले क्या करना है आपको, इन्हीं को कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले मैं आपसे बोलूंगा कि आपका अप्रोच क्या होना चाहिए। तो अप्रोच सबसे बेस्ट ये है कि सबसे पहले आप ही क्या करना है, ये नवंबर में स्टार्ट करिए मॉडर्न हिस्ट्री। सबसे पहले मॉडर्न हिस्ट्री से स्टार्ट करिए, ठीक है, और आप सभी लोग जो है यहाँ पर स्पेक्ट्रम पढ़ना शुरू करिए दोस्तों। ठीक है, हिस्ट्री को ब्रेक कर लीजिए दो पार्ट में। सबसे पहले मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक, स्पेक्ट्रम आप करिए। इसके बाद दोस्तों आप क्या करिए, पॉलिटी, इसमें क्या करना है दोस्तों? पॉलिटी में एम लक्ष्मीकांत। ये दो आप सभी लोग पढ़ लीजिए। क्यों? क्योंकि मेंस के स्तर पे जीएस पेपर वन में मॉडर्न हिस्ट्री काम आएगा दोस्तों, ठीक है? और इसके बाद जीएस पेपर टू में आपका पॉलिटी का बहुत बड़ा रोल है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है मेंस के स्तर पे, ठीक है? तो ये दो सेक्शंस आपके बहुत स्ट्रांग हो जाएँगे और इसको आप सभी लोग क्या करिए, अभी सात दिन आपके पास है और दिसंबर, तो दोस्तों दिसंबर में पंद्रह दिन ले लीजिए और इधर सात दिन, बाईस दिन। और ये मान के चलिए कि दिसंबर और नवंबर में आप अगर केवल ये भी तैयार कर लेंगे दोस्तों तो यकीन मान के चलिए कि बहुत बड़ा काम आपका हो जाएगा, ठीक है? तो नवंबर दिसंबर में आप ये दो सेक्शंस आपका कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद सात दिन जो है दोस्तों, सात दिन में आप क्या करिए, एनसीईआरटीज पढ़ लीजिए, ठीक है? एंशिएंट पढ़ लीजिए पहले, और अगर समय बचता है तो मेडेवल भी पढ़िएगा, और नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, मेडेवल को अभी स्किप कर दीजिए, अभी एंशिएंट पढ़ लीजिए केवल, ठीक है? तो आपके ये हिस्ट्री और पॉलिटी ये दो सब्जेक्ट आपके लगभग तैयार हो गए। कितने क्वेश्चन हो गए? तो पचास क्वेश्चन हो गए। तो नवंबर दिसंबर में दोस्तों यहाँ पर लिख लेते हैं, नवंबर दिसंबर में हम लोग क्या करेंगे, नवंबर दिसंबर में हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, हिस्ट्री प्लस पॉलिटी को कंप्लीट करने का, और लगभग पचास क्वेश्चन हमें यहाँ से मिल जा रहे हैं, ठीक है? फिर बचता है जनवरी, ठीक है? जनवरी में अब हम क्या करेंगे, तो जनवरी में दोस्तों हमारे पास ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट है। तो ज्योग्राफी एनवायरनमेंट में दोस्तों आपको क्या करना है, ज्योग्राफी एनवायरनमेंट में पंद्रह पंद्रह दिन बीस बीस दिन का समय देकर ये मान के चलिए कि ज्योग्राफी आपका बीस दिन लेंदी है और एनवायरनमेंट दोस्तों आपका क्या है, आपका थोड़ा सा कम टाइम लेगा, तो दस दिन मान लीजिए, या ये आपका क्या कहते हैं बीस बाईस दिन ले लेगा, ये इधर सात दिन ले लेगा, तो टोटल मिला के ये आपके कितने क्वेश्चन हो गए दोस्तों, तो तेईस और सत्रह मिला लीजिए तो चालीस क्वेश्चन हो गए दोस्तों। तो चालीस क्वेश्चन ये आपका दे देगा। तो ऐसे डिवाइड करेंगे ना दोस्तों तो डेफिनेटली आपका एग्जाम निकलेगा, ये बात ध्यान रखिए, ठीक है। तो नब्बे क्वेश्चन तो देखिए हमें इसी चार सब्जेक्ट से मिल गए। इसके बाद दोस्तों आपका बचता क्या है, आपका बचता है दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर क्या बचता है, यहाँ पर आपका बचता है जनरल साइंस और यूपी स्पेशल। तो छोटा छोटा सब्जेक्ट है, तीन से चार दिन में आप इसे कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है, यूपी स्पेशल की परीक्षा वाणी को। और जनरल साइंस में दोस्तों केवल मैं तो कहूँगा दोस्तों कि बायोलॉजी पहले कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है, और बायोलॉजी कर लेंगे तो छह से सात क्वेश्चन आपके उसी से बन जाएँगे, ठीक है। और यूपी स्पेशल के छह से सात क्वेश्चन, तो लगभग ये मान के चलिए कि पंद्रह से बीस क्वेश्चन आपके किससे हो गए, यूपी स्पेशल और जनरल साइंस के हो गए। तो फरवरी में आप क्या करिए दोस्तों, फरवरी में आपका अप्रोच क्या होना चाहिए, यूपी स्पेशल प्लस साइंस, यूपी स्पेशल प्लस साइंस आपको क्या कर लेना है, कंप्लीट कर लेना है। यूपी स्पेशल प्लस साइंस, इससे क्या हो जाएगा लगभग दोस्तों आपके 15 से 20 क्वेश्चन यहाँ पर आपको मिल जाएँगे, ठीक है। और साथ में आप क्या कर रहे हैं, साथ में आप सभी दोस्त लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, करंट अफेयर पढ़ रहे हैं, करंट अफेयर आप कंप्लीट कर रहे हैं। और एक चीज आपकी रह गई, क्या रह गई यहाँ पे इकोनॉमी में, बजट इकोनॉमिक सर्वे और गवर्नमेंट स्कीम, ठीक है। तो बजट इकोनॉमिक सर्वे और गवर्नमेंट स्कीम, तो मैं इसको करंट के अंतर्गत ही रखता हूँ, इकोनॉमी को अलग सेक्शन के तौर पे मैं नहीं रख रहा हूँ, ठीक है। तो बजट इकोनॉमिक सर्वे और गवर्नमेंट स्कीम, ये सारा आप क्या कर रहे हैं, लगातार कर रहे हैं। इसके लिए मैं अलग से समय आपको नहीं दे रहा हूं दोस्तों, ये बात ध्यान रखिएगा, क्लियर है, ठीक। तो current affair, budget, economic survey, schemes, तो ये दोस्तों लगातार आपका चल रहा है, ठीक है। जब घटना चक्र की आय दृष्टि आएगी तो उसको मैं कंप्लीट करा दूंगा, लेकिन अभी आप पढ़ते रहिए, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया दोस्तों, क्वेश्चन जोड़ते हैं इधर, तो यहाँ पर दोस्तों लगभग 30 क्वेश्चन करंट के और आपके इकोनॉमी के कितने क्वेश्चन हैं, तो 12 क्वेश्चन, तो कितना हो गया लगभग 10 मैं जोड़ लेता हूं तो 40 क्वेश्चन तो आपका इधर से मिल गया, 40 क्वेश्चन इधर से मिल गया, ठीक। इधर से दोस्तों हिस्ट्री प्लस पॉलिटी से कितना, तो 50 क्वेश्चन इधर से मिल गया, और ज्योग्राफी एनवायरनमेंट से कितना, तो 40 क्वेश्चन मिल गया, ठीक है। तो यही तीन अगर जोड़ लीजिए तो कितना हो गया, तो 40 40 80 और 50 130 क्वेश्चन, 40 प्लस 50 प्लस 40 कितना हो गया दोस्तों, 130 क्वेश्चन, ठीक है। और इसके बाद आप ये साइंस आप नहीं भी अगर कर पाते हैं या केवल बायोलॉजी करके छोड़ देते हैं, यूपी स्पेशल जरूर कर लीजिएगा क्योंकि मेंस में भी आता है। तो ये मान के चलिए दोस्तों डेफिनेटली गिरी हालत में दोस्तों आप यहाँ पर ये भी जोड़ देते हैं, तो 10 क्वेश्चन भी अगर मैं जोड़ रहा हूं तो 140 से 145 क्वेश्चन कहीं गया नहीं है दोस्तों, पूरा syllabus आपका कंप्लीट हो जा रहा है, ठीक है। कब तक कंप्लीट हो जा रहा है, फरवरी में ही कंप्लीट हो जा रहा है, ठीक है। अब फरवरी में कंप्लीट हो जा रहा है तो आपके पास दोस्तों बच क्या रहा है, आपके पास बच क्या रहा है, आपके पास फरवरी में भी ये भी क्या है दोस्तों, 7 दिन आपका लेगा और ये भी 7 दिन आपका लेगा, तो फरवरी में 15 दिन बच रहा है आपका। तो 15 दिन फरवरी में बच रहा है, तो 15 फरवरी से 15 मार्च का जो समय है, कुछ नहीं करना है, आपके पास पूरी तैयारी आपकी हो चुकी है, आपके पास आपकी नोट्स है। आपको क्या करना है, केवल और केवल 30 मॉक टेस्ट को बाहर जाइए मार्केट में, 30 टेस्ट सीरीज ले आइए फुल लेंथ, 30 मॉक टेस्ट लगाइए, उसका एनालिसिस करिए, इतना ही केवल आपको करना है। और आप सभी लोग 17 मार्च को जाइए एग्जाम देने UPPCS का, UPPCS का एग्जाम आप देने जाएंगे 17 मार्च को 2024 का। तो यकीन मान के चलिए चलिए दोस्तों कि आप सभी लोग क्या करके आएंगे, फतह करके आएंगे।
UPPCS 2024 आपको 17 मार्च को आपको पॉजिटिव रिज़ल्ट देगा अगर आपने ये अप्रोच फॉलो कर ली दोस्तों। ठीक है? तो ये वीडियो इसीलिए बनाया दोस्तों कि ज़ीरो से शुरू करके आप कैसे UPPCS 2024 का प्रीलिम्स क्लियर कर सकते हैं और मेंस में फ़ायदा क्या मिलने वाला है आपको? मेंस में फ़ायदा ये मिलने वाला है दोस्तों कि यहाँ पर आपने स्पेक्ट्रम जीएस पेपर वन में पढ़ ली है, ठीक है, मॉडर्न हिस्ट्री की, एंशियंट मेडिवल हिस्ट्री की एनसीईआरटीज पढ़ ली है आपने, जो आपको कल्चर में काम दे देंगी, और हिस्ट्री कंप्लीट है, कल्चर कंप्लीट है आपका। जीएस पेपर टू में दोस्तों आपका क्या कंप्लीट है, यहाँ पर पॉलिटी कंप्लीट है, ठीक है, पूरा मेजर सेक्शन है। पेपर थ्री में आपका एनवायरनमेंट कंप्लीट है, इकोनॉमी कंप्लीट है, budget economic survey government scheme आप पढ़ रहे हैं तो तो जीएस पेपर थ्री का ये पोर्शन कंप्लीट है। तो मतलब आपके पास क्या बच रहा है, केवल और केवल एथिक्स का पेपर बच रहा है और एसे का पेपर बच रहा है तैयार करने के लिए, और लगातार आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो आपका एसे के पेपर में भी आपको लगातार लाभ होने वाला है, योजना और पेपर आपको पढ़ रहे हैं तो, ठीक है। तो ये अप्रोच अगर आप रख के चलेंगे तो डेफिनेटली ये मान के चलिए कि ये जीएस पेपर थ्री का आपका सेक्शन है मेंस का, ठीक है, इकोनॉमी भी जीएस पेपर थ्री का सेक्शन है, ठीक है। तो जीएस पेपर थ्री यहाँ से देखिए आपका जीएस पेपर वन यहाँ से, जीएस पेपर टू यहाँ से, तीन जीएस के मेजर पेपर्स भी आपके काफी सारे हद तक तैयार हो जा रहे हैं अगर ये अप्रोच लेकर आप लोग चलेंगे तो। तो ये इंटीग्रेटेड अप्रोच लेकर आप लोग चलिए और निश्चित रूप से आप लोग सफल होंगे, क्योंकि प्री सत्रह मार्च को होने के बाद तीन से चार महीने का समय मिलेगा, उसके बाद मेंस होता है, तो उसमें आप न्याय तभी कर पाएँगे जब आप जीएस प्रीलिम्स में क्या करेंगे, सौ प्लस क्वेश्चन आपके सही हो रहे होंगे, ठीक है। और डेढ़ महीने आप उस वेट में नहीं गुजारेंगे कि प्री निकलेगा कि नहीं, और उसमें आप मेंस की अच्छी तैयारी कर पाएँगे और मेंस में अच्छे नंबर ला पाएँगे और इंटरव्यू देंगे और सेलेक्ट होंगे, ठीक है। तो यही अप्रोच रखिए और आप सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक। और यहाँ पर दोस्तों आपके लिए बता दूँ कि आर ओ आर ओ दो हज़ार तेईस के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है कि प्रीलिम्स का टारगेट बैच, प्रीलिम्स का टारगेट बैच आपका Career with Ashutosh ऐप पर अवेलेबल है, तो आप सभी लोग चाहें तो उसे परचेज कर सकते हैं, ठीक है, मात्र चार सौ निन्यानवे में आप सभी लोगों के लिए, ठीक है, आप सभी लोग उसे परचेज कर सकते हैं। और UPPCS 2024 की तैयारी, UPPCS 2024 की तैयारी अगर आप हमारे साथ करना चाहते हैं तो दिसंबर में दोस्तों इसका कोर्स भी हम लोग लॉन्च करेंगे, हंड्रेड डेज का टारगेट बैच, तो आप सभी लोग हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और चैनल अगर पसंद आ रहा हो दोस्तों तो सब्सक्राइब कीजिए, रात में नौ बजे वाली लाइव क्लास में जुड़िए और उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। इसको इतना शेयर करिए दोस्तों के साथ कि मैक्सिमम बच्चों तक ये पहुंचे और आप सभी लोग UPPCS 2024 को क्लियर कर पाएं और एक प्रशासनिक अधिकारी बन पाएं और का नाम रोशन कर पाएं। धन्यवाद दोस्तों। सब्सक्राइब करिए चैनल को और अपने दोस्तों के बीच में वीडियो को शेयर करिए।